Hello students, good morning to all of you beta pay asp.net लेक्सनेक्ट तेरा अपना data set बार यापा डिस्कुस करना सी है जेधी data set object इस्टॉजगे तो चोनेक्टै डिस्कोनेक्टै डिस्कुनेक्रण गिस्टिबिटेर डाक्से से विधी अब आपनों के प्रोग्रामिंग देना रिलेशन बगैरा नों करता है इट कैन बी यूज़ विद मल्टिपल एंड डिफरिंग डाडा सोर्स अलागलाग सोर्स देना ले यूज़ किता जाना है डाटा सेट में लोकल्स अलागला करता है डाटा सेट में करते हैं पिट एक की को फिम्रीशन देना contenido क्रीज्ज़ कषेदा है वह यूज़ के अब जना सायरा निवारा नों क्रीटे हो ढ र commissioner in लिफ दो कि आपने उपर काम करना चुरू करता है इन यह नहीं पता हुंदा भी सोर्स जड़ा भी डाटा आया हो केड़ी साइट को है की सोर्स हुआ ता, its means that data set can work with the disconnected mode from its data source ता, is the disconnected mode, क्योंकि वाता वी केड रस तो आया तो वो disconnect mode हो गया ला due to which applications do not retain database lock or active database connection for long duration ता, छोग दियूरेशन लबी समेद ले भी कर सकते था हैं से ADO.net accommodate the safe, KL built by increasing program इतको किता को सतंदे मोरा मैं मजलें कि अलवी संजते की आप if you subscribe to... एंपने अजयग मारा मैं पीप्रवजय कुधि यूद पूल o ज हो फिसलिभी में इन प्रवग प्रफवाव जडदर्य कोर्फ घान मीसुद तो भी आपनों नाट दी चेंज़ बगारा कर सकते हैं, वेकोज वी कानाट, भी आर नोट जूसी गारा वी अरवाबल डाटा-बीस कनेक्शन आपनों नहीं पैंदी जैपन वे जरूट पेंदी विया, तो वी कन रीकनेक्ट ना रीकनेक्ट करके और परप डाटासेट न उपलाई करके ओधी विची सिंकल प्रसेस देविची चेंजेस अजीडिया कर सागने हैं इस अलाओ जीडिया आपने लाटासेट हुगे तो अच देविचो सेटिया न प्रसेट करणा हैं पर इसकता है ऑं और रिटासेट न मीदू फासक्नेक्ट न य४िच अवयन कर देक्टर ना इनिशीर गिविदाटासेट करें। तो डाटासेट चंस्ट्रक्रट चैन भी हो सकता और इट कें तेक सटरिंग अर्गुमेंट भी ला सकता जेड़ा पर स्पैसेपाइ करबाऊंदा नेम अपन डाटासेट नाम नहीं पता तो नहीं नाम नहीं पता तो नाम नाम नाल जानते हैं दीस कान बी द दन तेक्व गान डाटासेट नेम शीकल टू नू रटासेट बेंग देता रिए आड़ी एड़ तेबल दाटासेट नो किमें एड कर देयां। दाटाटेबल कि में अड़ किताना दाटेबल अब्जेक्ट एंड देम तो डाटासेट चापनों एड कर सकते इस चान भी डान आज फॉलोग जे सेंटेक्स दिया डाटासेट इंस्तेंस.table.add.datatable.instance मतलब के माई डाटासेट दी विच आपा टेबल जा एड दी में तरल मेथड दी वर्तो करके आपा इंफ्रमेशनली डी आड काल सकते अडिंग दा मल्टीपल डाटाटेबल स्टू डाटासेट तब वही केंड अड़ दा तर इस कैन बी डान एज फॉलोवर डाटासेट इंस्तेंस.table.adu.datatable.1.dataset.table.a.add.datatable.2. मतलो हैं आप दो add कर ले पहले नम्बर दी नोट एकस 0 जानाओ कि तो जोलो की करांगे आपा 1 डाटासेट दीपले ने डाटासेट इने लिज is state remember a d links अपने इस फॉलोगे ता फॉर इच एदे लिए एक लूप लगोंगी फॉर इच दि डाटा टेबल टेबल टेबल्स इन माई दाटासेट.tables ता रिस्पॉंस तो ट्राइट ब्रेक लाके प्लस टेबल्स.tables.tables नेम यह अपनी इस्टेंस आगे जेदी अपनी विच यूज क ते नंपरो loro इस ठेलोग एक भी कोण्ट करन दिल्यापा इंट टेबल्स JAC कौंट करन संब्सॉद करने अपा इंट ब्रीनित अपनी ब्यू्ट आटासेट तेजी लिए आप मार्ज मेथड दी वर्थ जडी करांगे ता टेबल इन दा मार्ज शोट भी इडेंटिकल दैट इस पॉलम और सिमिलर टाटाइप। जडी डाटाइप होना थी सेम होनी चाहिए राज एक टेबल देविच जडी आप ओ डाटाइप दूज्य देविच भी से देविच लिए ठीक है पॉपिंग दाटाइप कंटेंट वी केंट अ कृपी अप डाटाइप सो दाट वी कांड वर्क वीड डाटा विद आटा विदाट अफेक्टिंग द आप दाटा यूज कर साथ है और इसनल डाटाइप दूपरोद कोई परवाब नहीं पेंदा था जां कोपिंग दाटाइप we can creat and extend exact copy of the data set exact copy देओ डाटी आंप शोओं जड़ी कार सकसे है ता उडटाटा शेक्के ऑंडे डातास प्य GAW a ज़ी कर सकने है दो दो एंपली तो नो तो आपनो डिस्पले कर वाना बादाडन अपनो दो पोगी नुटतल आपर दो टेपल जाएद ने कंगा झारी मेर्णिती में जो डूरोटका, वह रहीं है是 फिर अवीमेल में में कुल पार वादावार्ण है। तो आपना पहला टाइटल क्रीट किता डिमोस्टेटिंग दाटासेट टाइटल बटन आईटी ते विचे तो पता ही है सारे नोपके डिस्प्ले करवाना सारे अपना डिस्प्ले हो जुगा तीक ग्रेड विच आपा एड कारका फर्स से सेकंड क्योंके दो टेबल चो करने है अपना ग्रीड विए अड हो गया इस तो बाद होने देखो रहा है इतके आप में पर लिखने है सब्तों पहला पर टेबल क्रीट करते है ता डाटा टेबल इंफर्मेशन इस इकल्टी न्यू डाटा टेबल क्रीट किता स्टुडेंट दे लिवर्ट करने है पहला नमा कॉल देखो आप लिए साथ देखो आप लिए आईड आप लागे पर रोज वान दे विच पहला पामानम दे आईड आप लिए प्र अपकर दीख नाम रिखने है पर दो देखो प्र दीख मुहित दीख अमरिंदर दीख यार्ट नमीज इस पांचिछ लविष्री शेच अमित द कर साथरे के ऱी टेबल के बाद पुरूप्री कि ऍटता है कि आपनेश सेचेट है नाम दास्ता है किसे क्रीमते लेक्ते हो ना, ता gridview 1.datasources is equal to mydataset table 0, पिर इस वाद gridview.databind हो गया, इसके वाद gridview 2.datasources is mydataset.table 1, gridview 2 हो गया, data bind हो गया, तो दोने data कट्थे हो गया, जो दोने डबाग कारके देखांगे, जो डिस्प्ले बटन देके लेके किता, तो तो अधिकोला अधिको अच्छे लोगे, बेटा, thank you so much.